दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज मैं जो movie Explain करने जा रही हूँ उसका नाम है Pacific Rim. अगर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दे। तो चलो एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। movie की स्टार्ट में हमें बताया जाता है कि एलियंस कहीं ना कहीं मौजूद है और वो कभी ना कभी हमारी दुनिया में आसमान से जरूर उतरेंगे, लेकिन इंसान पूरी तरह से तब गलत हो गए जब एलियंस एक पैसिफिक ओशन से बाहर आए। ओशन यानी समंदर में दो टेक्टोनिक प्लेट्स है और यहाँ पर एक ऐसा दरवाजा है जो दो अलग अलग दुनिया को जोड़ता है और इसी दरवाजे से निकला एक बहुत ही अजीबोगरीब एलियन और इस एलियन को ये जो कहा जाता है काइजो जैसी ही अर्थ पर आया। उसने कुछ ही दिनों में उसने बहुत सी सिटीज को डिस्ट्रॉय कर दिया था और बहुत सारे लोगों को मार दिया, लेकिन आर्मी काइजो को मार देती है। लेकिन ये सिलसिला इतनी आसानी से नहीं रुकता और कुछ महीने बाद एक और एलियन काइजो आ जाता है और इसके बाद एक के बाद एक काइजो एलियन अर्थ पर आते रहे और अर्थ को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया। और फिर इंसान इस बात को समझ गए थे यह सिलसिला ऐसे खत्म होने वाला नहीं है और अब दुनिया दुनिया में जितने भी कंट्रीज थे सब मिल गए, क्योंकि इंसान अब इस बात को समझ गए थे कि उन्हें इन एलियन से लड़ने के लिए इन्हीं जैसी कुछ और मशीन को बनाना होगा जो इनका मुकाबला सही तरीके से कर सके। इसलिए इंसानों ने एक प्रोग्राम को शुरू किया। इस प्रोग्राम से बहुत बड़े बड़े रोबोट बनाए गए और ये रोबोट इतने बड़े थे कि इन्हें एक पायलट कंट्रोल नहीं कर सकता था। उनकी हेल्थ और दिमाग पर इस चीज का बुरा असर होने लगा। तभी इन लोगों ने इन रोबोट की प्रोग्रामिंग को चेंज कर दिया और अभी से दो पायलट्स एक साथ कंट्रोल करेंगे और दोनों पायल्स के दिमाग की अच्छी कोऑर्डिनेशन होना बहुत जरूरी था। ये ऐसा था कि एक ब्रेन को दो ब्रेन कंट्रोल करेंगे और इंसान इस काम में पूरी तरह से कामयाब रहे। और अब इसके बाद अब कोई भी एलियन जब अर्थ पर आता तो ये रोबोट उसको इसी तरह मारकर खत्म कर देते थे और इसके बाद काइजो इंसानों के लिए सिर्फ मजाक बनकर रह गए थे। और इसी तरह वक्त गुजरता गया और अब इंसानों को अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस था और अब अगर कोई भी काइजो एलियन समंदर से बाहर आएगा तो वो उसका मुकाबला कर कर उसको मार देंगे। और इसी तरह बहुत सारा टाइम गुजर जाता है और एक दिन अचानक से उन्हें पता चलता है कि एक एलियन काइजो ओशन से बाहर आ रहा है और अब इनको पता चलता है कि ये काइजो एलियन जो ओशन से बाहर आया है ये पहले एलियन से ज्यादा खतरनाक है। और इसके बाद यहाँ पर हम दो जुड़वा भाइयों को देखते हैं, जिनमें से एक का नाम यांसी और दूसरे का नाम रैली था। और अब ये दोनों उस रोबोट को कंट्रोल करेंगे जो काइजो को मारने जाएगा। अब ये दोनों उस रोबोट के अंदर बैठ जाते हैं। अब इन दोनों के ब्रेन को सिम किया जाता है ताकि ये दोनों का एक ही तरह काम करे। अब ये दोनों अपनी रोबोट से इस तरह जुड़े थे कि जो नुकसान रोबोट को होगा वो ही इनको होगा। और अब ये दोनों अपने रोबोट को लेकर ओशन में चले जाते हैं। इनका रोबोट यानी मशीन इतनी बड़ी थी कि वो ओशन में नहीं डूब सकती थी। अब ये दोनों अपने रोबोट को लेकर उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर काइजो था और ओशन में वहां पर एक बोर्ड थी। पहले ये दोनों उस बोर्ड को बचाते हैं और इसके बाद ये दोनों अपने रोबोट से काइजो पर अटैक कर देते हैं। आज से पहले ही जो दो काइजो एलियन से लड़े थे, इन लोगों ने उन एलियंस को आराम से हरा दिया था, लेकिन ये काइजो एलियन बहुत ही ज्यादा पावरफुल था, लेकिन फिर भी ये काइजो को अपनी मशीन से एक इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं और काइजो मर जाता है। लेकिन तभी कंट्रोल रूम से इनको बताया जाता है कि काइजो अभी भी जिंदा है, तुम लोगों को जल्दी वापस आना होगा। लेकिन ये लोग उनकी बात नहीं सुनते कि काइजो से फाइट करते हैं। काइजो इनकी मशीन यानी रोबोट का लेफ्ट हैंड तोड़ देता है और काइजो रोबोट के सर पर अटैक करता है। रोबोट के सर में ये दोनों भाई थे और काइजो यांसी को यहाँ से निकालकर मार देता है। रैली इस बात से बहुत ज्यादा सदमे में था और अब वो अपने रोबोट की पूरी पावर यूज कर कर काइजो को मार देता है, लेकिन उसने अपने भाई को खो दिया था जिसका उसको बहुत ज्यादा दुख था। अब वो किसी तरह से समंदर के किनारे आकर गिर जाता है क्योंकि वो काइजो से फाइट करने के बाद बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो गया था और अब ऐसे ही वक्त गुजर जाता है। और इसके बाद हमें World ऑर्गेनाइजेशन के लोगों को दिखाया जाता है जो कि इस प्रोग्राम में फंडिंग करते थे। वो लोग कहते हैं कि वो लोग काइजो से नहीं जीत सकते क्योंकि काइजो इंसानों के बचाव के तरीकों को समझ चुके हैं। काइजो हर बार ज्यादा डिवाल्व होकर अर्थ पर आते हैं और अब फोर्थ कैटेगरी के काइजो अर्थ पर आना शुरू हो गई है और World लीडर्स ये फैसला करते हैं कि वो इस प्रोग्राम को पूरी तरह से खत्म कर देंगे जिसमें बड़े बड़े रोबोट काइजो से फाइट करते हैं। वो मार्शल को बताते हैं कि तुम अपने सारे रोबोट्स आखिरी स्टेशन जो कि हांगकांग वहां पर लेकर जा सकते हो और उस वक्त तक हम इस प्रोग्राम की फंडिंग तुम्हें करते रहेंगे जब तक हॉस्टल वॉल तैयार नहीं हो जाती, क्योंकि मार्शल वो इंसान था जिसने इस प्रोग्राम्स को इंट्रोड्यूस किया था। और अब हम देखते हैं कि ओशन के करीब एक बहुत ही बड़ी वॉल तैयार की जा रही है जो कुछ वक्त तक तैयार हो जाएगी ताकि काइजो इस दीवार के पास ना आ सके। और मार्शल भी इतनी जल्दी हार मानने को तैयार नहीं थे, वो ये रोबोट्स वाले प्रोग्राम को खत्म नहीं करना चाहते थे, इसलिए मार्शल अब एक अलग टीम बनाने का फैसला करता है। वो किसी तरह से रैली तक पहुंच जाते हैं, लेकिन रैली अब इस प्रोग्राम को छोड़ चुका था। जब काइजो ने उसके भाई को मारा था तो वो पूरी तरह से उसके दिमाग के साथ जुड़ा हुआ था। मार्शल रैली को कहता है कि मुझे तुम्हारी बहुत ज्यादा जरूरत है, पिछले जीतने भी मुझे रोबोट मिले, मैंने उन सबको ठीक कर दिया और एक पुराना रोबोट मार्क थ्री जिसे तुम चलाते थे मुझे उसके लिए एक पायलट की जरूरत है। लेकिन रैली उसको साफ साफ मना कर देता है, लेकिन मार्शल उसको कहते हैं कि तुम्हें पूरी दुनिया को बचाना होगा, ये जिम्मेदारी तुम पर है। और यह सुनकर रैली उनकी बात को मान जाता है। अब रैली मार्शल के साथ हांगकांग पहुंच जाता है जहां पर ये सब लोगों की टीम सीक्रेट के तौर पर काम कर रही थी और अब इनके पास सिर्फ चार रोबोट थे जिन पर ये लोग काम रहे थे। मार्शल रैली को बताता है कि हम ओशन में जाकर उस जगह पर अटैक करेंगे जहां से काइजो बाहर आते हैं, लेकिन रैली उसको कहता है कि हम लोग पहले भी कोशिश कर चुके हैं मार्शल उसको कहता है कि मेरे पास एक प्लान है, तो बस तुम तैयार रहो। यहाँ पर मार्शल की अडॉप्टेड डॉक्टर को भी दिखाया जाता है जिसका नाम मार्को है। वो इस पूरे प्रोग्राम के डायरेक्टर हैं और मार्को मार्शल से कहती है कि वो रैली के साथ को पायलट बनना चाहती है ताकि वो उसके ब्रेन के साथ जोड़कर उस रोबोट को कंट्रोल कर सके और काइजो से फाइट करे, लेकिन मार्शल उसको यहाँ पर मना कर देते हैं क्योंकि मार्को के पेरेंट्स को काइजो ने मारा था, इसलिए वो अगर इन सब चीजों को याद करेगी तो वो रोबोट को सही तरह से कंट्रोल नहीं कर सकेगी, इसलिए मार्शल उसको मना कर देता है। और दूसरी तरफ को पायलट चुनने का प्रोसेस स्टार्ट होता है जिसमें कई फाइटर है, तो एक ऐसा रैली के साथ फाइट करना होगा और यहाँ पर भी रैली सौदे को हरा देता है। इसके बाद मार्को रैली से फाइट करने आते हैं। मार्को और रैली दोनों बराबर के फाइटर होते हैं और अब इसलिए इस बात को डिसाइड किया जाता है कि रैली का को पार्टनर कोई और नहीं बल्कि मार्को होगी। और अब इन दोनों को टेस्टिंग के लिए इनको इनकी रोबोट के बैठाया जाता है जहां पर इन दोनों के ब्रेस्ट जोड़ा जाता है और कुछ ही देर बाद रैली अपनी पुरानी मेमोरी में चला जाता है जहां पर काइजो ने उसके भाई को मारा था, इसीलिए रैली का वो एक्शन रोबोट टूट जाता है। तो और दूसरी तरफ मार्को भी पुरानी मेमोरी को याद करती है और वो मेमोरी में चली जाती है जिसमें काइजो ने उसके पेरेंट्स को मारा था और अब रैली भी उसकी इस मेमोरी को देख सकता है और वो मार्को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन रियलिटी में वो एक रोबोट के अंदर बैठी हुई थी। वहां पर वो एक रोबोट के वेपन को एक्टिवेट कर देती है और अगर यह वेपन चल गया तो यहाँ पर जितने भी लोग थे सब के सब मारे जाएंगे। हर तरफ लोग इधर उधर भागने लगते हैं। इससे पहले मार्को इस वेपन को ऑन करती पावर कनेक्शन को पूरी तरह से ऑफ कर दिया जाता है जिससे रोबोट ऑफ हो जाता है। इस इंसिडेंट के बाद मार्शल मार्को को इसको पायलट की सीट से हटा देते हैं। दूसरी तरफ हमें एक साइंटिस्ट दिखाया जाता है जिसका नाम न्यूटन था। वो अपने ब्रेन को काइजो के ब्रेन के साथ कनेक्ट करता है जो ब्रेन काइजो का यहाँ पर पड़ा हुआ था, ठीक उसी तरह से जिस तरह दो पायलट एक दूसरे के ब्रेन के साथ जुड़ते हैं जो कि ब्रेन से जोड़ता है तो उसको वो प्लेस नजर आती है जहां से सब काइजो आते हैं। वहां पर उसको कुछ और एलियंस भी नजर आते हैं जो कि इन काइजो एलियंस को बना रहे थे। इसके बाद मार्शल न्यूटन के पास आता है। न्यूटन उसको बताता है जो अब तक काइजो एलियन अर्थ पर आए हैं वो इस अर्थ को साफ करने के लिए आए हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट जनरेशन के काइजो आएंगे वो इंसानों को मारने के लिए आएंगे। ये काइजो एलियंस अर्थ पर पहले भी आ चुके हैं। जब डायनासोरस थे उस वक्त इस अर्थ का एटमॉस्फेयर इन एलियंस के लिए नहीं था, इसलिए ये एलियंस वापस चले गए और इंतजार करते रहे। और अब इस अर्थ पर ओजोन की कमी और पोल्यूटेड वाटर की वजह से ये एटमॉस्फेरिक के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, इसलिए वो इस अर्थ पर आकर सब रिसोर्सेज को यूज करना चाहते हैं। इन एलियंस का यही काम है, ये हर फ्लैट पर कब्जा करते हैं और वहां के रिसोर्सेज को यूज करते हैं। इसके बाद ये नेक्स्ट प्लेनेट पर चले जाते हैं।
और यहाँ पर मार्शल न्यूटन से कहता है कि तुम्हें काइजो के ब्रेन से फिर से जुड़ना होगा ताकि हम लोगों को काइजो के बारे में और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके। न्यूटन कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, मुझे काइजो के ब्रेन से दोबारा कनेक्ट होने के लिए उसका दूसरा ब्रेन चाहिए होगा। ये ब्रेन पूरी तरह से डेड हो चुका है। और वहीं मार्शल को पता चलता है कि पैसिफिक ओशन से दो और काइजो बाहर निकले हैं। इसके बाद वो अपने रोबोट को वहां पर उन्हें मारने के लिए भेज देते हैं, लेकिन वो रैली को कहते हैं कि अभी तुम यहीं पर रुको क्योंकि तुम्हारे पास कोई भी पार्टनर नहीं है। और यहाँ पर हम ओशन में देखते हैं कि सबसे पहले एक रोबोट काइजो से लड़ता है, लेकिन काइजो बहुत ही ज्यादा पावरफुल था, वो रोबोट को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है। इसके बाद जब दूसरा रोबोट वहां पर जाता है तो काइजो अपनी बॉडी के अंदर से कुछ पानी निकालता है और रोबोट के ऊपर फेंक देता है, जिससे उसमें शॉर्ट सर्किट हो जाता है, यानी कि इन लोगों की दूरी बोस डिस्ट्रॉय हो चुके थे। और अब यहाँ पर काइजो का मुकाबला करने के लिए तीसरा रोबोट आता है। वो तीसरा रोबोट काइजो से फाइट करता है। यहाँ पर काइजो अपनी बॉडी से कुछ केमिकल ब्लास्ट करता है, यानी कि वो अपनी बॉडी से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स छोड़ता है, जिससे ना सिर्फ बोर्ड बल्कि उनका पूरा डिपार्टमेंट ऑफ हो जाता है। और अब ये लोग अपने रोबोट से कनेक्ट नहीं हो सकते थे। इसके बाद अब रैली मार्शल से कहता है कि तुम्हें हमें वहां पर भेजना होगा क्योंकि उनके रोबोट की चलने की टेक्नोलॉजी पुरानी थी और बाकी सारे डिजिटल रोबोट थे। और अब मार्शल को रैली की बात माननी पड़ती है और वो मार्को को रैली का को पार्टनर बनाने के लिए तैयार हो जाता है। और अब ये दोनों अपनी रोबोट में बैठते हैं और अपने उस रोबोट तक पहुंच जाते हैं जो कि पूरी तरह तरह से बंद हो चुका था। यहाँ पर जो काइजो एलियन था, इससे पहले वो रोबोट को मारता मार्को और राइली उस पर अटैक कर देते हैं और यहाँ पर ये रोबोट काइजो को खत्म कर देता है। और दूसरी तरफ हम दूसरे काइजो एलियन को देखते हैं जो कि सिटी की तरफ बढ़ रहा था और सबको इस काइजो के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, इसलिए सिटी के लोग अब इधर उधर भाग रहे थे। और दूसरी तरफ हम न्यूटन को देखते हैं जो कि एक आदमी के पास आता है। ये आदमी काइजो एलियन की ऑर्गन्स का सौदा करता था। न्यूटन इस आदमी के पास काइजो का ब्रेन लेने आया था ताकि वो काइजो के ब्रेन से कनेक्ट होकर और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सके। और अब जब उन्हें पता चलता है कि एक काइजो एलियन सिटी की तरफ आ रहा है तो वो आदमी न्यूटन को बताता है कि जब तुम काइजो के ब्रेन से कनेक्ट हुए थे तो कनेक्शन एक तरफ से नहीं बल्कि दोनों तरफ से होता है, इसलिए काइजो एलियन को पता चल चुका है कि तुमने उनके बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया है और अब ये काइजो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें मारने के लिए यहाँ पर आ रहा है और आपका जो एलियन सिटी में आ गया था। और अब रैली और मार्को भी अपनी रोबोट को लेकर इसके पास आ जाते हैं और अब वो इस काइजो से बहुत ज्यादा फाइट करते हैं, मगर काइजो एलियन इनके रोबोट को पकड़कर आसमान में उड़ना शुरू कर देता है। वो इन लोगों को बहुत ही ज्यादा ऊपर ले जाता है। इससे पहले वो इन्हें एटमॉस्फेयर से बाहर लेकर जाता। ये लोग अपने रोबोट से एक तलवार निकालकर इसका एक पर काट देते हैं और अब ये दोनों जमीन पर गिरने लगते हैं, लेकिन ये दोनों अपने रोबोट के पावर बूस्टर को ऑन कर देते हैं, जिससे ये जमीन पर आराम से लैंड कर लेते हैं। और दूसरी तरफ जहां पर काइजो एलियन को मारा गया था वहां पर न्यूटन और वो आदमी आते हैं, क्योंकि न्यूटन को किसी तरह से काइजो एलियन का ब्रेन चाहिए था, लेकिन काइजो एलियन के मरने के बाद इसका ब्रेन भी पूरी तरह से ऑफ हो जाता है। लेकिन अचानक से इसका जो एलियन के पेड़ से एक और एलियन बह जाता है जो इन सब पर अटैक कर देता है। इससे पहले वो न्यूटन को मारता कोई चीज काइजो के गले में बुरी तरह से अटक जाती है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। और अब उस दूसरे आदमी को लगता है कि वो मर चुका है। जैसे ही वो उसके पास आता है वो काइजो एलियन उसको खा जाता है। वहीं दूसरी तरफ मार्शल को दिखाया जाता है जो दो बच्चे हुए अपने रोबोट के साथ अपने प्लान को अंजाम देना चाहता था, यानी कि वो उस दरार से जहां से काइजो निकलते हैं, जो दूसरी दुनिया का रास्ता है, उस जगह पर एटम बम को डालकर उसको पूरी तरह से खत्म करना चाहते हैं। और इस बार मार्शल को खुद को पायलट बनकर जाना पड़ेगा, क्योंकि उस रोबोट काइजो को पायलट था वो बुरी तरह से इंजन था। और मार्शल और राइली दोनों के रोबोट उस तरफ निकल पड़ते हैं जहां पर वो क्रैक है और वहां से काइजो अर्थ पर आते हैं। और दूसरी तरफ हम न्यूटन को देखते हैं जो कि काइजो एलियन से अपने ब्रेन को जोड़ लेता है, तो भी उसको पता चलता है कि मार्शल का प्लान कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि जो दूसरी दुनिया का रास्ता है वो सिर्फ और सिर्फ काइजो के लिए खुल सकता है। और नहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि दोनों रोबोट उस जगह पर पहुंच गए थे जहां से काइजो बाहर आते हैं। वहां पर पहले ही से दो काइजो एलियंस होते हैं और अब न्यूटन मार्शल तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाता है कि वो बगैर काइजो के उस दरवाजे के अंदर जो दूसरी दुनिया का दरवाजा है वहां पर नहीं जा सकते। और अब यहाँ पर एक और काइजो दरवाजे के अंदर से निकलता है जो कि अब तक का सबसे ज्यादा खतरनाक काइजो होता है। रैली और मार्को के रोबोट के ऊपर एक और काइजो हमला कर देता है, जिससे वो इनका एक हाथ तोड़ देता है, लेकिन ये अपनी तलवार से उसको स्टेप करते हैं। और वहीं दूसरी तरफ हमें खतरनाक काइजो एलियन को देखते हैं जो कि मार्शल पर अटैक कर रहा था। वो कुछ ही वक्त में मार्शल के रोबोट को डैमेज कर देता है और यहाँ पर काइजो एलियन अपने साथी को आवाज लगाता है। और जब ये दोनों काइजो एलियन मार्शल की रोबोट की तरफ आ रहे होते हैं तो मार्शल राइली और मार्को से कहता है कि तुम्हें याद है कि तुम लोगों ने क्या करना है। और जैसे ही दोनों काइजो उस तक पहुंचते हैं वो अपने रोबोट में फिट आइटम बम को ब्लास्ट कर देता है। और दूसरी तरफ रैली और मार्को उस एलियंस की डेड बॉडी को लेकर जिस एलियन को उन दोनों ने मारा था वो खाई की तरफ जा रहे होते हैं। तभी इनके सामने एक और काइजो एलियन आ जाता है जो कि बुरी तरह से घायल था। दरअसल ब्लास्ट से सिर्फ अभी एक ही काइजो मरा था और ये दूसरा काइजो एलियन अभी जिंदा था। और रैली और मार्को रोबोट बुरी तरह से डैमेज था, लेकिन वो अपनी पूरी पावर को यूज करते हैं और काइजो एलियन को लेकर उस दरवाजे तक पहुंच जाते हैं जो कि दूसरी दुनिया का दरवाजा था। और अब यहाँ पर काइजो एलियन और रोबोट के दरमियान लड़ाई होती है और इसी तरह फाइट करते हुए वो दरवाजे तक पहुंचाते हैं जहां पर बाकी के रोबोट का ऑक्सीजन लेवल बहुत कम था, इसलिए राइली उसके कैप्सूल को ऊपर की तरफ भेज देता है। और अब राइली दूसरी दुनिया में पहुंच गया था और अब वो उस बम।
को एक्टिवेट कर देता है और सभी एलियंस ये देख रहे होते हैं, लेकिन उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। अब इससे पहले वो बम ब्लास्ट होता, राइली अपने कैप्सूल को एक्टिव कर देता है। तभी यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है जिसमें ये सभी इंडियंस और दूसरी दुनिया का दरवाजा जो हमारी दुनिया तक पहुँचता था पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाता है। और लास्ट में हमें दिखाया जाता है कि रैली और मार्को सेफ थे, इन दोनों की जान बच जाती है और यहीं पर इस movie का अंत हो जाता है।